हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप घर पर paper flowers को seed से ग्रो कर सकते हैं। यानी paper flowers को seed से ग्रो करने के लिए आपको मिट्टी का मिक्सर क्या रखना है, पानी कब देना है, क्या क्या उसके देखभाल करनी है, सब कुछ जानकारी आपको इस video में मिलने वाली है। चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए, paper flowers प्लांट को seed से ग्रो करने के लिए मैंने यहाँ पे हाइब्रिड Seeds लिए हैं, जिसको मैं मार्केट से परचेज करके लेके आया हूँ। आज मैं इन Seeds को आपको ग्रो करके दिखाने वाला हूँ। साथ में Seeds को ग्रो करने के लिए देखिए मैंने टोकरी के अंदर मिट्टी फिल की हुई है। इसी टोकरी में आज मैं Seeds को लगाने वाला हूँ। जब मेरे Seeds निकल जाएंगे तो फिर इनको मैं ट्रांसप्लांट कर दूँगा। साथ ही देखिए जो सोइल मिक्सचर मैंने रेडी किया है उसमें क्या-क्या मैंने यहाँ पे मिलाया है। सोइल मिक्सचर में मैंने देखिए ट्वेंटी परसेंट रखी है मैंने वर्मी कंपोस्ट। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप गोबर की खाद भी यूज कर सकते हैं। इसके साथ देखिए सिक्सटी परसेंट रखी है मैंने गार्डन सॉइल की मात्रा। यहाँ पे आप सिक्सटी परसेंट गार्डन सॉइल रख सकते हैं या सेवेंटी परसेंट भी रख सकते हैं गार्डन सॉइल। इसके साथ देखिए मैंने ट्वेंटी परसेंट लिया है मैंने कोकोपीट पाउडर। कोकोपीट पाउडर का फ़ायदा यहाँ पे ये होगा, एक तो ये मिट्टी में नमी बनाए रखेगा और दूसरी मिट्टी को सख्त नहीं होने देगा। आप चाहें कोकोपीट पाउडर की मात्रा सर्दी के मौसम में आप इस टेन परसेंट भी रख सकते हैं, तो लेकिन मैंने यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट रखी है। अब मैं अपने तीनों प्रोडक्ट को अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ और अपने सोइल मिक्सर को रेडी कर लेता हूँ। अच्छे से मैं इनको तीनों को मिक्स करूँगा। मिक्स करने के बाद आप देखिए मैं यहाँ पे अपने सोइल मिक्सर को अपनी यहाँ पे टोकरी के अंदर फिल कर लेता हूँ। जो मैंने प्लास्टिक की टोकरियाँ ली हैं, इसमें मैं आज अपने paper flowers को लगाने वाला हूँ। तो जल्दी से सोइल मिक्सर को मैं अपनी यहाँ पे टोकरी के अंदर फिल कर लेता हूँ। अब देखिए टोकरी के अंदर सोइल मिक्सर को फिल करने के बाद अब मुझे ये सिंपल अपने यहाँ पे paper flowers को यहाँ पे लगाना है Seeds को। तो यहाँ पे देखिए paper flowers जो Seeds हैं, इसके साथ मैंने देखिए यहाँ पे फंगिसाइड पाउडर लिया है। इसमें मैं अपने फ्लावर के जो Seeds हैं उनको अच्छे से उपचारित करने के बाद ही लगाऊंगा। इससे क्या होगा, हमारे जो Seeds के अंदर फंगस की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब मैं जल्दी से अपने Seeds का पैकेट को कट कर लेता हूँ। Seeds के पैकेट को कट करने के बाद मैं अपने Seeds को बाहर निकाल लेता हूँ। तो देखिए Seeds काफ़ी यहाँ पे फ्लावर कट फ्लावर के जो Seeds हमारे काफ़ी छोटे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए अब इसमें मैं अपना फंगिसाइड पाउडर मिला लेता हूँ और अपने Seeds को उपचारित कर लेता हूँ। उसके देखो बाद उपचारित करने के बाद अब देखिए मैं अपने Seeds को अपने बकेट के अंदर लगा देता हूँ। इसमें मैं स्प्रेड के तरीके से मैं अपने यहाँ पे Seeds को लगा देता हूँ। उसके बाद स्प्रेड करने के बाद Seeds को अब मैं देखिए यहाँ पे अपनी जो मिट्टी का मिक्सर मैंने रेडी किया था अपनी टोकरी के अंदर जो फिल किया है उसी मिक्सर से मैं अपने Seeds को कवर कर देता हूँ। कवर कितना करना है, कवर मैं इस यहाँ पे सिर्फ आधा सेंटीमीटर की लेयर मैं कवर कर रहा हूँ। जो ज़्यादा मोटी लेयर नहीं बनानी है, आधा सेंटीमीटर की लेयर ये आपको रखनी है। उसके बाद देखिए कवर करने के बाद अब सिर्फ मुझको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे देनी है वाटरिंग। अभी देखिए मिट्टी का मिक्सचर में पहले से नमी है तो यहाँ पे मैं हल्की वाटरिंग करूँगा। साथ ही क्या है, सर्दी के मौसम में वैसे इन्वायरमेंट में नमी होती है तो आप हल्की वाटरिंग कीजिएगा। और वाटरिंग आपको जो करनी है वो स्प्रे की बोतल के थ्रू ही करनी है या फिर फुहारे टाइप में स्प्रे करनी है, डायरेक्ट वाटरिंग नहीं करनी है। अगर आप डायरेक्ट वाटरिंग करेंगे उससे होगा क्या, आपके Seeds एक जगह प्लेस पे आ जाएंगे, उससे seed का जर्मिनेशन काफ़ी अच्छा नहीं होगा और जब आप उसको ट्रांसप्लांट करेंगे तो उसमें काफ़ी प्रॉब्लम आएगी। तो इसमें आपने हल्की स्प्रे से वाटरिंग कर देता हूँ और वाटरिंग करने के बाद अब मैं अपनी टोकरी को शेडेड प्लेस पे रख देता हूँ। अब फोर फिर इनको आपकी कुछ दिनों बाद मैं इनकी आपको अपडेट दिखा देता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, आज paper flowers को लगे हुए पूरे पाँच दिन हो चुके हैं और पाँच दिन बाद देखिए जो हमारे Seeds हैं वो जर्मिनेट करना स्टार्ट हो चुके हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे जर्मिनेट कर रहे हैं। तो इसमें मैं हल्का वाटरिंग करता रहता हूँ और उसके बाद आपको कुछ दिनों बाद फिर से इसकी अपडेट दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, आज पूरे दस दिन हो चुके हैं paper flowers को seed से लगे हुए हमारे बकेट के अंदर। और यहाँ पर जैसे जर्मिनेशन देखिए आप देख रहे हैं video के अंदर, काफ़ी अच्छे जर्मिनेशन है हमारे बी Seeds का। और ये Seeds देखिए काफ़ी अच्छे यहाँ पे जर्मिनेट भी कर रहे हैं, ट्रू लीव्स भी निकलनी स्टार्ट हो चुकी है, पत्तियाँ भी यहाँ पे निकलनी इनमें स्टार्ट हो चुकी है। अब जब ये थोड़े से बड़े हो जाएंगे तो इनको मैं दूसरे गमलों के अंदर ट्रांसप्लांट कर दूंगा। उसके लिए मैं अलग से video बनाऊंगा जो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप paper flowers को seed से ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आज की video कैसी लगी, video अच्छी लगी तो video को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और video को शेयर करना ना भूलिए। Thank you.